370 हटने के बाद Kashmir में अभी तक कोई हिंसा नहीं हुई है और ना ही एक कतरा खून का बहा है। और ये हुआ है नरेंद्र मोदी के राइट हैंड कहे जाने वाले और 370 के रणनीतिकार Ajit Doval की वजह से। 370 Kashmir से हटने के 31 दिनों बाद राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval ने अपना मुंह खोला और कहा है कि Pakistan अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है और अभी भी सीमा पार से आतंकियों को भेज रहा है। इसकी कई रिपोर्ट्स हमने आपको बताई हैं और यही बात Ajit Doval भी अपनी बात में कहते हुए नजर आ रहे हैं। NSA Ajit Doval ने आगे कहा कि भारत सरकार और सुरक्षा बल पूरी तरह से अलर्ट पर हैं और Kashmir में आम Kashmiri सरकार के फैसले के साथ हैं और आने वाले वक्त में ये प्रदेश नए अवसर लेकर आएगा। Pakistan को चेतावनी देते हुए डोभाल ने कहा कि उनके मंसूबे कभी कामयाब नहीं होने वाले हैं, क्योंकि Kashmir में पूरी तरह से शांति है और हालात सामान्य हैं और आगे भी हालात इससे बेहतर ही होंगे। वहीं पड़ोसी सीमा पार से आतंकियों को Kashmir में हालात खराब करने के लिए भेजा जा रहा है, लेकिन सेना तैयार है और आतंकवादी अपने आका के निर्देश पर सीमा से 20 किलोमीटर की दूरी पर भारत में घुसने की कोशिश में बैठे हैं। हमने उनकी बात इंटरसेप्ट की है क्योंकि Pakistan के कम्युनिकेशन टावर नजदीक ही हैं। हमने उनकी बातचीत सुनी है जिसमें कह रहे हैं कि तुम लोग क्या कर रहे हो, वहां Kashmir में इतने सारे सेब से भरे ट्रक कैसे चल रहे हैं, तुम लोग उन्हें बंद नहीं कर सकते, तुम्हारे लिए क्या अब चूड़ियां भिजवा दे। NSA Doval ने आतंक का साथ देने के लिए पाक प्रधानमंत्री को जमकर लताड़ लगाई। कहा कि Pakistan में सीमा पार से 230 आतंकियों की पहचान हुई है, उनमें से कुछ को अरेस्ट किया गया है और कुछ को पहचान लिया गया है। पाक के पास अब एक ही हथियार है और वो है आतंकियों की मदद करना और आतंक फैलाना, और इसीलिए Pakistan की कोई इज्जत नहीं करता है और इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय जगत में भी पाक का समर्थन नहीं हो रहा है। लेकिन भारतीय सेना किसी भी स्थिति से निपटने के लिए पूरी तरह से तैयार है। हम कश्मीरियों की रक्षा करेंगे और इसके लिए अगर हमें कुछ पाबंदियां लगानी हो तो हम वो भी करने के लिए तैयार हैं। जम्मू Kashmir में हालात धीरे धीरे सामान्य हो रहे हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ने कहा कि प्रदेश के 199 में से सिर्फ 10 पुलिस स्टेशन क्षेत्र में ही रोक लगी है। डोभाल ने कहा कि 10 थाना क्षेत्र को छोड़कर कहीं कोई पाबंदी नहीं है। 100% लैंडलाइन फोन काम कर रहे हैं। हम Kashmir के लिए बेहतर विकास के लिए कृत संकल्प हैं, लेकिन Pakistan झूठ का प्रोपेगेंडा फैला रहा है। Kashmir पूरी तरह सामान्य है, तो अब आप समझ सकते हैं कि Kashmir में हालात सामान्य हैं, लेकिन Pakistan झूठ का सीना पीट रहा है और आतंकवाद फैला रहा है।